White heads, black heads and acne और pimples are the major concerns during the summers. Winters में भी बाज़ लोगों को ये इश्यूज होते हैं, मगर रेशो ऑफ अकरेंस कम है as compare to summers. Summers में ये प्रॉब्लम बहुत बढ़ जाती है और वो क्यों बढ़ जाती है? क्योंकि आपकी स्किन को हाइड्रेट रखने के लिए सबेशियस ग्लैंड जो अल्लाह पाक ने आपकी स्किन के बीनीथ पैदा किए हैं वो सीबम प्रोड्यूस करते हैं और वो सीबम जो है वो आपके पोर्स के थ्रू रिलीज़ होता है। अगर किसी भी वजह से वो पोर्स ब्लॉक हो जाएं, क्योंकि सीबम के साथ डेड सेल्स भी सिक्रीट होते हैं, अगर वो पोर्स बंद हो जाते हैं due to any reason, white heads, black heads और फिर एक्नी हो जाती है। इन सब चीज़ों से बचने के लिए इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी नेचुरल इंग्रेडिएंट से facial बनाना और करना। रिजल्ट्स आपको आखिर में खुद ही नज़र आएंगे, इसलिए वीडियो को आपने शुरू से लेकर आखिर तक देखना है। सारे स्टेप्स के बाद आप खुद ही डिफरेंस जो है वो फील करना शुरू हो जाएंगे। तो चलिए जी अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने लेना है लाल मसूर की दाल, जिसे हम कहते हैं रेड लेंटल्स। ये आपके घर में इजीली अवेलेबल होता है। यहाँ मैंने सूप वाला चम्मच यूज़ किया है, आप चाहें तो वन टेबल स्पून जो होता है नॉर्मल घर में आप वो ले सकते हैं। It is rich of antioxidants. जो भी चीज़ एंटीऑक्सीडेंट के तौर पे काम करती है वो आपके एजिंग के साइन को रिड्यूस करती है। It remove the sun tan, ये सन टैन को कम करता है, लाइटन करता है स्किन टोन को, क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में विटामिन सी होता है। एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स जो भी प्रेजेंट है इसके अंदर वो नरिश करते हैं आपकी स्किन को अंदर से भी और बाहर से भी। इसके अलावा ये आपके ड्राई पैचेस को रिमूव करता है। यहाँ हमने Masoor ki daal को अच्छे से वॉश कर लिया है और जो भी एक्स्ट्रा वाटर इसके अंदर रह गया होगा उसको आपने रिमूव कर लेना है। इसके बाद आपने तीन चम्मच भर के दूध के इसके अंदर डाल देने। मैंने यहाँ गाय का दूध यूज़ किया है, आप चाहें तो भैंस का भी कर सकते हैं और अगर रॉ मिल्क हो तो ज़बरदस्त हो जाएगा। और उसको आपने ढाँप कर रख देना। अगर आप चाहें तो ओवरनाइट कर लें। मैंने यहाँ सिर्फ एक घंटा भिगो के रखे थे, बट अगर कोशिश करें आप लोग तो रात को इसको भिगो के रख दें तो इसके रिज़ल्ट जो हैं वो ज़्यादा अच्छे आएंगे। फर्स्ट स्टेप हो गया हमारा तैयार। अब सेकंड स्टेप के लिए आपको चाहिए तीन चम्मच भरकर Masoor ki daal के, जिसे आपने मिक्सर ग्राइंडर में डाल लेना है और अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। ग्रेन्यूल्स का साइज़ आपने इतना बड़ा नहीं रखना है, क्योंकि अगर इतना बड़ा ग्रेन्यूल का साइज़ होगा तो आपकी स्किन डैमेज होगी, क्योंकि हम ये स्क्रबर बना रहे हैं तो हमने इसे अपनी स्किन को स्क्रब करना है। आपका ग्रेन्यूल साइज़ बिल्कुल इस तरह का होना चाहिए, दरदरा ज़रूर होगा वो, बट इतना ना हो कि आपकी स्किन उससे डैमेज होना स्टार्ट हो जाए। ये मैंने आपको क्लोज़अप करके भी दिखा दिया है। अब हमें चाहिए छः सात आपने बादाम ले लेने हैं, उनको भी आपने मिक्सर ग्राइंडर में डाल के ग्राइंड कर लेना है।
इस तरह से अब आपने बादामों को ग्राइंड कर लेना है। बादामों के अंदर भी एंटीऑक्सीडेंट्स बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में होता है। इसके अलावा इसके अंदर विटामिन ई होता है जो आपकी सेल्स की ग्रोथ में और रीग्रोथ में और रीजनरेशन में हेल्प करता है और इसके अलावा आपकी स्किन को सॉफ्ट और सपल बनाता है। इसके अलावा आपको चाहिए rice flour यानी चावल का आटा। अब चलते हैं अपने फर्स्ट स्टेप की तरफ। यहाँ हमने बनाना है क्लींजर। क्लींजर किससे बनेगा? जो Masoor ki daal को हमने दूध में डिप करके यानी भिगो कर रखा था, उससे हमने इसको मिक्सर ग्राइंडर में डाल लेना है और इस तरह से आपको पेस्ट मिल जाएगी। मेरी पेस्ट थोड़ी रनिंग कंसिस्टेंसी में है, वो इसलिए क्योंकि मैंने दाल को ज़्यादा देर भीगने नहीं दिया। मैंने लाइक हाफ एन आवर से वन आवर तक इसको भिगोया और देन मैंने इसको ग्राइंड कर लिया है। आप जितनी देर इसको भिगोएंगे उतना अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। जिस तरह से ये मैं अपने हाथों पर लगा रही हूँ, आपने इसी तरीके से अपने फेस पर लगाना है और फिर हल्के हाथों से आपने अपने चेहरे पर मसाज करना है इन सर्कुलर मोशन। कोशिश करिएगा सिर्फ फिंगर टिप्स से आपने मसाज करना है, पूरे हाथों के साथ आपने मसाज नहीं करना है। हमेशा जो होता है मसाज आपको फिंगर टिप से करना चाहिए, उससे आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। इस तरीके से हल्के हाथों से आपने मसाज करते रहना है। कम से कम तीन से पाँच मिनट आपने इसको मसाज करना है। मैं प्रेफर करूँगी पाँच मिनट, बट तीन मिनट भी कर लें तो कोई मसला नहीं है। उसके बाद आप इसको लगा कर चाहें तो दस मिनट के लिए रख लें, इसको फुली ड्राई नहीं होने दें। दस मिनट के लिए अगर इसको आप लगा कर रख लेंगे मैक्सिमम आपको रिजल्ट मिलेगा। अगर आप इसको फ़ौरन मसाज करने के बाद वॉश करना चाहते हैं जैसे नॉर्मल क्लींजर्स को किया जाता है तो भी कोई मसला नहीं, आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। सिर्फ अभी क्लींजर अप्लाई करने से आपकी स्किन सॉफ्ट और बहुत सपल हो जाएगी। अब चलते हैं अपना स्क्रबर बनाने की तरफ। स्क्रबर के लिए आपको चाहिए एक टमाटर जो कि हम हाफ यूज़ करेंगे। उसको आपने अच्छे से ग्रेट कर लेना है। मैंने यहाँ फ्रीज टमाटर लिए है, आप चाहें तो फ्रेश भी ले सकते हैं, आपकी अपनी मर्ज़ी है। टमाटर एक नेचुरल एस्ट्रिंजेंट है, ये आपके जो खुले हुए पोर्स होते हैं ना उनको ये बंद करता है और डर्ट को और ऑयल को एक्यूमुलेट नहीं होने देता आपके पोर्स के अंदर। इसके अलावा इसके अंदर विटामिन ए, के और सी होता है और फॉलेट्स होते हैं जो कि एक्सीलेंट है आपकी स्किन के लिए। इसके अलावा हम इसके अंदर डालेंगे कर्ड। सबसे पहले डाल लेते हैं Masoor ki daal. Masoor ki daal एक नॉर्मल जो आपके घर में चम्मच होता है, ना ज़्यादा बड़ा है और ना ज़्यादा छोटा है, पर कहलाता वो टेबल स्पून ही है। वो आपने भर कर एक डाल लेना है और फिर आपने एक और डालना है, यानी दो टेबल स्पून आपने डालने हैं। इस चम्मच से आपने Masoor ki daal डाली है, उसी चम्मच से आपने कर्ड डालना है भर कर एक चम्मच। उसके बाद हमने डालना है पिंच ऑफ हल्दी और अच्छे से इन सारे इंग्रेडिएंट्स को आपने मिक्स कर लेना है।
ये जी हमारा स्क्रब तैयार हो गया है। ये स्क्रब ना सिर्फ आपके चेहरे को नेचुरल ग्लो देगा, आपकी स्किन को ऑयल फ्री बनाएगा, टैनिंग रिमूव करेगा, exfoliate करेगा आपकी स्किन को, आपको हेल्प आउट करेगा कि ब्लैक हेड्स और एक्ने जैसी कोई प्रॉब्लम नहीं हो, आपकी स्किन को इवन टोन करेगा। Masoor ki daal क्योंकि रिच ऑफ प्रोटीन है, आपके चेहरे से facial हेयर को भी रिमूव करेगी। इसके अलावा आपके चेहरे की जो स्किन है उसको ओवरऑल हेल्दी बनाएगी। आपने इस तरह से अपने हाथों पे लगा लेना है। उसके बाद आपने हल्के हाथों से फिंगर टिप्स की मदद से इसको स्क्रब करना है, ऐसे सॉरी मसाज करना है। जिस तरीके से मैं आपको हाथों पे करके दिखा रही हूँ इसी तरह आपने अपने फेस पे करना है। ये जब मैं हाथों पे लगा रही थी साथ साथ मैं अपने फेस पे भी लगा रही थी। सारे स्टेप्स मैंने फॉलो किए हैं। स्क्रबिंग से क्या होता है, आपकी स्किन जो है वो exfoliate होती है, डेड सेल्स आपके रिमूव होना शुरू हो जाते हैं। हमने इसके अंदर कर्ड डाला है जिसके अंदर लैक्टिक एसिड होता है, वो भी आपकी स्किन को नेचुरली exfoliate करेगा, डेड सेल्स रिमूव करेगा और आपकी स्किन को स्मूथ बनाएगा। इस तरीके से मैंने ये पंद्रह मिनट लगा कर रख दिया था और इसको ड्राई होने दिया। इतना ड्राई होने दिया कि ये जो बड़े बड़े इसके ऊपर लम्ब्स पड़े थे उसके अंदर मॉइस्चर रिटेन रहे, ताकि मैं इससे जो है वो अपनी स्क्रबिंग कर सकूँ और वो इतनी हार्श नहीं हो। आपने हार्श स्क्रबिंग नहीं करनी है। ये देखिए आराम से ही उतर है क्योंकि उसके अंदर जो लम्ब्स बने हुए थे उनके अंदर मॉइस्चर रिटेन था, उसकी मदद से मैंने आराम से ईज़िली इसको रिमूव किया है अपनी स्किन से। इसके बाद आपने नॉर्मल टैप वाटर से अपना हाथ धो लेना है। इसको आप चेहरे पे लगाएं, गर्दन पे लगाएं, हाथों पे लगाएं, पैरों पे लगाएं, ये बहुत अच्छा आपको रिज़ल्ट देगा। आपको within one application difference feel होना शुरू हो जाएगा। यहाँ मेरे हाथों में भी अगर आप गौर करें तो जिस जिस हाथ पे मैंने लगाया है ग्लो भी है और आपकी स्किन लाइटन और ब्राइटन भी हो गई है। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। उसके लिए आपको चाहिए बादाम, जो कि हमने पहले मिक्सर ग्राइंडर में डाल के पीस लिए थे, क्योंकि इसके अंदर विटामिन ई बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में होता है। तो आपकी स्किन का जो भी मॉइस्चर कंटेंट अगर ज़्यादा लोस्ट हो गया और आपकी स्किन ओवर ड्राई आपको फील होना शुरू हो जाएगी, तो इसके अंदर क्योंकि विटामिन ई है तो वो आपकी स्किन को नेचुरली हाइड्रेट करेगा। नेक्स्ट आपको इंग्रेडिएंट चाहिए rice flour. Rice flour is too good for your skin. It is antioxidant, lighten करता है स्किन को, रिड्यूस करता है डार्क पैचेस, इंक्रीज करता है collagen in the skin, clear up blemishes, contain para amino benzoic acid और विटामिन बी ट्वेल्व जो कि सेल की जो आपकी ग्रोथ है उसको स्टिमुलेट करते हैं। जो पैरामाइनो बेंजोइक एसिड है इसको पहले अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से प्रोटेक्शन के लिए सन जो स्क्रीन्स होती थी उसमें भी यूज़ किया जाता था, बट अब ये नहीं यूज़ होता है। इस face pack के लिए आपने वन टेबल स्पून लिया है rice flour का और वन टीस्पून ले रहे हैं आप जो हमने बादाम पीसे थे। नौ एक चम्मच भरकर आपने वन टेबल स्पून अगेन आपने डाला है कर्ड का इसके अंदर। अब इसको आपने अच्छे से मिक्स कर लेना है और आपका face pack रेडी है।
ये देखिए जी, इट इज़ डन। चावल का आटा और दही का या दूध का कॉम्बिनेशन आपकी स्किन को नेचुरली वाइट करता है और लाइटन करता है आपकी स्किन को। फिर आप ऊपर यहाँ पे मैं हाथ पे लगा के दिखा रही हूँ, अपने चेहरे पे आपने इसी तरह से लगा लेना है और लगा के विदाउट एनी स्क्रबिंग आपने इसको रख देना है। पंद्रह मिनट आप एटलीस्ट इसको लगा के लाजमी रखें ताकि अच्छे से इफेक्ट्स आ सके, ताकि आपकी स्किन जो है वो सारे अच्छे न्यूट्रिएंट्स को अब्जॉर्ब कर सके। जो भी चीज़ आप टॉपिकली लगाते हैं आपकी स्किन उसको अब्जॉर्ब करती है, यूँ समझ लें आपकी स्किन खाती है, हर चीज़ अब्जॉर्ब होती है आपकी जो भी स्किन पे लगती है। इसलिए आप इसको मैक्सिमम लगा रहने दें ताकि आपकी स्किन जो है सारे अच्छे न्यूट्रिएंट्स को अब्जॉर्ब कर ले। अगर ये आपको बहुत ज़्यादा ओवर ड्राई लग रहा है और अगर आप चाहते हैं कि मैं सिर्फ सिंपली face pack को नहीं वॉश करना चाहती, तो आप दूध डालकर इसे अच्छे से नरम हाथों से, बहुत लाइट हाथों से आप स्क्रब कर सकते हैं अगर आप करना चाहें, नहीं तो आप सिंपली इसको रिमूव कर दें तो भी आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। या मैंने हल्का सा दूध डालकर स्क्रब कर रही हूँ, हल्के हाथों से, बिल्कुल हल्के हाथों से आपने इसको स्क्रब करना है। मैंने थोड़ा सा और दूध डाला है ताकि स्क्रबिंग जो है वो हार्श ना हो और ईज़िली ये रिमूव हो जाए। You can simply wash your face after applying this face pack for ten to fifteen minutes. अगर आप स्क्रब करना चाहते हैं तो स्क्रब करें, that is entirely up to you, आपको क्या सूट करता है। रिजल्ट्स आपके सामने हैं। जिस हाथ में मैंने सारे स्टेप्स फॉलो किए उसकी स्किन ग्लो कर रही है, लाइटन हो गई है, ब्राइटन हो गई, exfoliate हो गई है वो स्किन और इवन टोन हो गई है। आपने ये लाजमी facial ट्राई करने हैं, मुझे फीडबैक देना है इसके बारे में। अगर आप कुछ इसमें चेंजेस चाहते हैं तो वो भी आप मुझसे पूछ सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है उसको लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट करें to get the notification of uploaded video. Thank you very much for watching this video. अल्लाह हाफिज़।